आज का देखते हैं editorial में क्या है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि इसमें बहुत सारी वोकैब मिलने वाली है। मैं हूं Shyammaurya और मैं आज आपको बताने वाला हूं कुछ एक वोकैब फ्रॉम the Hindu से, और जो पूरा का पूरा editorial पढ़ूंगा और वहाँ से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। तो let's start, देखते हुए आज क्या क्या है editorial में। बीइंग रेडी, हमें तैयार रहना है या तैयार रहते हुए क्या चीज़, आगे देख लेते हैं। इसके सबटाइटल क्या है, वैक्सीनेशन वॉज शोन, ठीक है, वैक्सीनेशन दर्शाई गई है to have been a life saver during the third wave of pandemic. यानी कि क्या कहना चाह रहा है ये, अब ध्यान से इसे समझें कि वैक्सीनेशन वॉज शोन, दस वैक्सीनेशन दिखाई गई है टू हैव बीन आ, ये क्या हो गया है, लाइफ सेवर। वैक्सीनेशन क्या हो गया, life saver during the third wave, किसमें दौरान, थर्ड वेव के दौरान ये लाइफ सेवर हो गया है, life, life saver of pandemic, ठीक है। पैंडेमिक के दौरान जो पैंडेमिक लॉकडाउन लगा हुआ था, ठीक है, उसमें कोविड नाइन्टीन की वजह से जो मौतें हो रही थी, तो उसमें जिसने वैक्सीनेशन लिया उसकी जान बच गई। तो वैक्सीनेशन क्या हो गया, एक लाइफ सेवर हो गया। क्लियर। अब पढ़ते हैं इसका पूरा टाइटल, पूरा एक्चुअल में editorial क्या है। ये देखिए आप क्या कहना चाह रहा है ये। द कोविड नाइन्टीन में COVID nineteen pandemic is on a discernible wane, बहुत ही अच्छा लिखा हुआ है। डिसर्नेबल का मतलब है capable of, capable of being perceived clearly, यानी कि जो साफ साफ हो, बिल्कुल साफ साफ नजर आ रहा हो, ठीक है, साफ साफ क्या हो, एकदम से नजर आ रहा हो। तो डिसर्नेबल का मतलब हो गया साफ साफ नजर आना, क्या क्लियर होना, C L E A clearly लिख देता हूँ। अब एक्चुअली मैं यहाँ पे राइटिंग आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन फिर भी क्लियरली है, यानी कि साफ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ साफ, चलो यहाँ लिख देता हूँ, क्लियर हो गया। दूसरा देखिए वेन, वेन के एक्चुअली मतलब क्या है। वेन की अगर मैं बात करूँ, वेन का मतलब होता है ग्रेजुअली डिक्लाइन। क्या है, ग्रेजुअली डिक्लाइन, यानी कि कम होना, कम होना। क्लियर हो गया। यानी COVID nineteen pandemic is on a discernible wane, मतलब इसकी क्या हो रही है, कमी हो रही है। क्लियर हो गया, इतनी तो पॉइंट क्लियर हो गया होगा सबको। अब मैं आगे बताता हूँ आपको क्या क्या है। जस्ट आ मंथ अगो, अगर एक महीने पहले की मैं बात करूँ, India was reporting around, India की रिपोर्टिंग थी क्या, one lakh seventy thousand cases a day, एक दिन में एक लाख सत्तर हज़ार केस थे।
एंड यानी कि और latest numbers suggest, latest number हमें क्या करते हैं, सजेस्ट करते हैं। देखो ये प्लूरल हो गया, इसलिए हमने क्या किया, यहाँ पे वो भी सजेस्ट क्या लगा दी, प्लूरल लगा दी। क्लियर हो गया इतना पॉइंट। इट हैज़ प्लमेट, बहुत ही अच्छा वर्ड है। प्लमेट का मतलब होता है कि अचानक से कमी आना किसी भी चीज़ में, ठीक है, अचानक गिरना या ड्रॉप सडनली। क्या लिखोगे प्लमेट का मतलब ड्रॉप सडनली या अचानक कम होना या गिरना। क्या चीज़, टू अराउंड सिक्स थाउजेंड, कितने कितने कम हो गए, लगभग एक लाख सत्तर हज़ार केस पहले थे पिछले महीने के, लेकिन आज की अगर मैं बात करूं तो ये लगभग कितने हो गए, छः हज़ार। India is now the contributing to the only seven zero point seven percent of global cases. अगर मैं दुनिया भर की केस की बात करूं तो इंडिया के अंदर मात्र जीरो पॉइंट सेवन परसेंट क्या है केस हैं दुनिया के रेस्पेक्ट में या दुनिया की तुलना में। लास्ट ईयर, अगर मैं पिछले साल की अगर मैं बात करूं, ठीक है, पिछले साल की बात करूं, last year this time cases were below the five thousand a day, कि एक दिन में पाँच हज़ार से कम केस थे पिछले साल। क्लियर दिखाई दे रहा है। एनकरेजिंग सेवरल स्टेट्स, और सेवरल स्टेट यानी सभी, सेवरल माने बहुत सारे, स्टेट्स मतलब राज्य, और centre and the centre claim, और सेंटर ने भी क्लेम किया किस चीज़ के लिए, दावा किया पेंडेमिक वॉज ओवर, कि जो पेंडेमिक है वो क्या हो चुका है, वॉज ओवर यानी कि ख़त्म हो चुका है। दो हालांकि, दो का मतलब हालांकि, within a matter of a week there was a resurgence fuelled by the delta variant. तो मैं यहीं तक लिख देता हूँ, पहले ये समझिए, आप ये समझिए कि, uh, encouraging several state and centre to claim, इन्होंने सेवरल स्टेट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी सबने क्या बोला, ये बोला कि that the pandemic was over, pandemic खत्म हो चुका है। इतना क्लियर हो गया। आगे देखिए, दो यानी कि यद्यपि यानी कि हालांकि, within a matter of week, कुछ ही हफ्तों के बाद the there was a resurgence. Resurgence का मतलब होता है दोबारा से कोई चीज़ एक्टिव होना, रिसर्जेंस यहाँ लिखा हुआ, ठीक है। रिसर्जेंस का मतलब दोबारा से कोई चीज़ एक्टिव होना, bringing again into activity and prominence, दोबारा से एक्टिव हो जाना। क्लियर है। मैं थोड़ा ऊपर करता हूँ। अब देखिए क्या है, डेल्टा वेरिएंट विच बर्थ, जिसका जन्म हुआ था समर ऑफ कैटास्ट्रॉफ। ये कैटास्ट्रॉफ का मतलब बहुत ही बड़ा है या बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है विपत्ति, आपदा, ये हिंदी में हो गया। इसके synonyms देख लीजिए क्या क्या हो सकते हैं। कैलामिटी हो सकता है, मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि कैलेमिटी, एम आई टी वाई, एक synonym ये हो गया, कैलामिटी हो गया। दूसरा synonym क्या हो सकता है इसका, दूसरे कैटाक्लिज्म, बहुत बार पूछा गया ये भी वर्ड, कैटा ठीक है, cataclysm C A T A, ठीक है, cataclysm C L Y S M, cataclysm हो गया, क्लियर हो गया। कैटाक्लिज्म का मतलब ये विपत्ति वगैरह परे है, ठीक है, कि समर में डेल्टा वेरिएंट जब आया तो वहाँ पर बहुत सारी विपत्ति और बहुत परेशानियाँ लेके आया। देयर इज, अगर मैं बात करूँ, there is however a crucial distinction, यानी कि डिस्टिंक्शन का मतलब होता है अंतर, डिस्टिंक्शन ये लिखा हुआ है, डिस्टिंक्शन देयर इज है, हाउएवर वाले हालांकि अंतर है किस किस में, बिटवीन देन तब पिछले साल, नाउ और अब, in that over seventy five, seventy five percent of those over fifteen years, जो लोग पचहत्तर परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने क्या, जो पंद्रह साल के से भी ऊपर हैं उन लोगों ने are now fully vaccinated in India. अगर मैं अब की बात करूं, are now fully vaccinated in India, ठीक है, कितने, ओवर सेवेंटी फाइव परसेंट यानी पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा लोग हैं। कौन कौन, ऑफ दोज ओवर दोज, वो लोग जिन लोगों ने पंद्रह साल से भी ऊपर है वो फुली वैक्सीनेटेड है इंडिया के अंदर फिलहाल। A small and growing number of those over sixty, ठीक है, छोटा सा स्मॉल नंबर है, क्या है, आ स्मॉल या स्मॉल छोटा सा एंड ग्रोइंग नंबर, ठीक है, growing number of over sixty have had the third dose, जो लोग पहले साठ साल से ऊपर हैं वो थर्ड डोज, ठीक है, थर्ड डोज लग रही है उन्हें। Report suggest, reports suggest, report बताती हैं that over ninety percent of Indians, नब्बे परसेंट से नब्बे परसेंट से ज़्यादा Indians have been exposed, exposed किया है, क्लियर कर दिया क्या, to the virus over the two year, ठीक है, यानी कि नाइन्टी परसेंट लोगों ने एक्चुअली में वैक्सीनेशन हो गया है, तो कोविड का जो रेशियो है, कोविड जो लग, कोविड की जो इन्फेक्शन होने के चांस है वो बहुत ही कम हो गया नाइन्टी परसेंट लोगों में। देयरफॉर इसीलिए combined with the vaccination and sufficiently protected against disease. Clear? फिर से मैं रिवाइज करा देता हूँ। टू, ठीक है, be, sorry have been expose, expose किया किस चीज़ की, टू द वायरस के लिए over last two years, over last two year में इन्होंने एक्सपोज किया, ठीक है। देयरफॉर इसीलिए कंबाइंड विद द वैक्सीनेशन, ठीक है, किसके साथ, कंबाइंड वैक्सीनेशन के साथ, यानी एक साथ मिल करके वैक्सीनेशन लगवा करके, आर सफिशिएंटली प्रोटेक्टेड और पर्याप्त रूप, सफिशिएंटली मतलब पर्याप्त, प्रोटेक्टेड मतलब सुरक्षित है अगेंस्ट डिसीज, और डिसीज के लिए ये लोग क्या है, बिल्कुल ही बहुत अच्छे से वैक्सीनेशन हो गया है, तो डिसीज होना नहीं है, कोविड नाइन्टीन उन्हें नहीं होना है।
बट नो इन्फेक्शन, कोई infection for many more month ahead. अगर हम बात करें अभी हाल फिलहाल के जो मंथों में कोई इन्फेक्शन अभी नज़र नहीं आया है हमें, ठीक है। व्हाट बियर्स एम्फेसिस इज, हम लोग क्या जोर दिया जाता है, ठीक है, बियर मतलब सहन करना, अवॉइडिंग वैक्सीनेशन मेक वन, अगर कोई व्यक्ति वैक्सीनेशन अवॉइड करता है, कोशिश करता है अवॉइड करने की, पर्टिकुलरली एल्डरली, जो लोग अवॉइड कर रहे हैं वो बुजुर्ग ज़्यादा हैं, वनरेबल हैं, यानी कि जिनको बीमारी जल्दी हो सकती है, वनरेबल का मतलब जिनको बीमारी या प्रोन टू डिसीज भी बोला जा सकता है। सीरियस इन्फेक्शन, और जिनको सीरियस इन्फेक्शन है वो लोग अभी अवॉइड कर रहे हैं। आप सुनिए, बलराम भार्गवा, कौन है बलराम भार्गवा? अब ये देख देते हैं, Balram Bhargava director general ICMR, ICMR के डायरेक्टर जनरल हैं, said at a press, press meeting this, ठीक है, प्रेस मीटिंग की थी उन्होंने, और दिस वीक, ठीक है, that 92% of those who have died in died of COVID nineteen. देखिए इन्होंने क्या कहा था कि आईसीएमआर की मीटिंग करी थी दिस वीक, उन्होंने बोला था 92% of those who have died COVID nineteen में, न-, ठीक है, 90% से ज़्यादा, 92% से ज़्यादा लोग जो मरे हैं since January, since January to this year were unvaccinated. वो लोग क्या थे? अनवैक्सीनेटेड थे, ध्यान देना, क्या थे? अनवैक्सीनेटेड थे। इसीलिए बोला जा रहा है कि वैक्सीनेशन ज़्यादा ज़रूरी है, यानी जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई 92% लोग वो अन क्या थे? अनवैक्सीनेटेड थे। क्लियर हो गया। Underline that vaccines and wide vaccination, अगर हम बात करें अंडरलाइन करें क्या जोड़ दें वैक्सीन्स पर और वैक्सीनेशन पर। कवरेज हैज़ प्लेड, क्या कवरेज ने बहुत बड़ा प्ले किया है, क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है किस चीज़ में? प्रोटेक्टिंग हंड्रेड ऑफ लाइफ्स, ठीक है, बहुत सारे हज़ारों लाइफ या सैकड़ों लाइफ बचाने में जो वैक्सीनेशन कवरेज था उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। क्लियर। अब यहाँ से देखिए आप, इंडिया इज फॉर्चुनेट, इंडिया भाग्यशाली है, इन डैट, इन डैट, ठीक है, इसमें इट डज हैव, क्या है इसके पास? It does have to battle, battle मतलब युद्ध करने के लिए पास, ठीक है, क्या चीज़ है युद्ध करने के लिए? Vaccination hesitancy in large measures. अगर मैं बात करूं, in India is fortunate in that it does not have, it does not have है, ठीक है, इसके पास नहीं है क्या, to battle vaccine, vaccine hesitancy, hesitancy in large measures, कि बहुत बड़े पैमाने पर लोगों ने ऐसा नहीं बोला कि भाई हम वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन नहीं करवाएँगे, वैक्सीन नहीं लेंगे, ठीक है। इनिशियली क्या, इनिशियल सेप्टिसिज्म, सेप्टिसिज्म का मतलब होता है शंका, क्या होता है मैं लिख देता हूँ, आ, पूरा ही रब करता हूँ।
ये लिखिए सेप्टिसिज्म। सेप्टिसिज्म का मतलब होता है शंका, दुविधा, ठीक है, या शक होना। रिगार्डिंग किसके बारे में, vaccination not having passed, vaccination not pass मतलब पास नहीं कराई गई है क्या, टिपिकली पर्याप्त, परफेक्टली, यानी टिपिकली का मतलब पक्के रूप से। Stage of vaccination, sorry stage of vaccine approval to a certain degree of hesitation, कि मतलब उनको अप्रूवल नहीं दिया गया है। क्या क्या है, अप्रूवल नहीं दिया गया, ये थोड़ी सी हेजिटेशन दिखाई। बट वेरी सून, बहुत ही जल्दी, इट सीम ऐसा माल, इट इमर्ज ऐसा उभरा, क्या उभरा या दिखाई दिया, इन अप्रैल और मई में लास्ट ईयर। लास्ट ईयर ऐसा दिखाई देता है कि अभी अप्रूव नहीं हुई है, लेकिन that India's main problem was insufficient. India की मेन प्रॉब्लम क्या थी, insufficient number of vaccine. Actually में वो अप्रूवल तो था लेकिन वैक्सीन अवेलेबल नहीं थी, वैक्सीन बन नहीं पा रही थी, इसलिए लोगों को क्या लगता है कि अप्रूवल नहीं मिला है कि ये डोज अच्छी नहीं है, ठीक है, ये अप्रूव नहीं है सरकार द्वारा। Okay, though India today has administered, administered का मतलब होता है बांटना, डिस्ट्रीब्यूट करना, nearly one seventy, one seventy eight crore vaccine doses and has several indigenously, indigenously का मतलब होता है घर में ही डेवलप करना किसी भी चीज़ को, या स्वदेशी, क्या स्वदेशी, क्या मतलब होता है इंडिजीनियस, इंडिजीनियसली का मतलब होता है स्वदेशी, इंडिजीनियसली स्वदेशी, ठीक है, इन ऊपर लिखा हुआ है indigenously developed vaccine that have been approved, जो अप्रूव्ड कराई गई थी पैसे में बनाओ, that have been approved in emergency mode, emergency mode by the authority, authority के द्वारा इमरजेंसी मोड में अप्रूव कर दी गई थी। देयर आर स्टिल, अभी भी, स्टिल का मतलब अभी भी, सीरियस का मतलब गंभीर क्वेश्चंस हैं ऑन सप्लाई, कि सप्लाई मोड पर सप्लाई हो पा रही नहीं हो पा रही, अभी भी बहुत सारे क्या सीरियस क्वेश्चंस हैं। करंटली की अगर मैं बात करूं अभी की हाल फिलहाल की, तो वैक्सीन डिमांड, वैक्सीन की डिमांड इज लो, कैसी है, कम ही है क्योंकि सबको वैक्सीनेशन हो गया है। And the vaccination drive is in mop up, mop up का मतलब होता है कि कंप्लीट होना। मैं यहाँ पे दूसरे कलर से करता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये है मॉपअप, मॉपअप का मतलब कंप्लीट होना, कि फिनिश आवर टास्क कंप्लीटली, ठीक है। वैक्सीनेशन ड्राइव क्या हो गया, कंप्लीट हो गया है, मॉपअप मोड पर है, मतलब कंप्लीट, बिल्कुल कंप्लीशन में है। द एडमिनिस्ट्रेटिंग मतलब डिस्ट्रीब्यूट करना, सेकंड डोज, सेकंड डोज की बात हो रही है, बट बर, अब यहाँ देखिए, but were the pandemic situation to the suddenly turn for the fourth wave to take a shape. ऐसा भी तो हो सकता है कि भाई फोर्थ वेव आ जाए, अभी थर्ड वेव की बात चली थी, ठीक है, थर्ड वेव में अभी सबको वैक्सीनेशन हुआ, तो हो सकता है फोर्थ वेव भी आ जाए ना, टेक शेप यानी कि शेप ले ले, यानी आ जाए किस चीज़ के लिए, there would be a spike in demand. तो क्या अभी लो डिमांड स्पाइक, ठीक है, यानी डिमांड अभी क्या लो है, तो अभी क्या हो जाए, स्पाइक का मतलब वृद्धि होना, तुरंत ही क्या हो जाएगी वृद्धि किस चीज़ में, इन डिमांड, डिमांड में तुरंत ही वैक्सीन की क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। फॉर वैक्सीनेशन For vaccination for children, vaccination children के लिए, ठीक है, क्लियर। अब आगे देखिए किन लोगों में वैक्सीनेशन फॉर चिल्ड्रन पर्टिकुलरली बच्चों में, पर्टिकुलरली बिलो 15 जो 15 साल से कम है, as well as booster doses for adult, और एडल्ट के लिए बूस्टर डोज की जरूरत पड़ेगी हमें, डिमांड बढ़ जाएगी, स्पाइक, ठीक है, हो जाएगा इन वैक्सीन्स। एक्सपीरियंस ऑफ कोवैक्सीन, अगर कोवैक्सीन की एक्सपीरियंस की बात करूँ, मैन्युफैक्चरिंग बीइंग अनअवेलेबल, ठीक है, अब वो अवेलेबल नहीं है, किस चीज़ के लिए अवेलेबल नहीं है, to ramp up vaccination in time duration, किसी time duration in crisis month out to be persistent reminder to other technolo-, biotechnology companies, uh, that having vaccines is very different from being ready with a seamless supply chain. ये कहना चाह रहा है कि मान लीजिए कोवैक्सीन अभी एकदम रेडी नहीं हो पाता, अनेबल है, रैंप अप का मतलब तेज़ी लाने में, रैंप अप का मतलब तेज़ी लाने में, बूस्ट या बोल्स्टर स्ट्रेंथिंग बोल सकते हो आप, ठीक है, स्पीड लाने में, ramp up vaccination in the time during, time during the crisis month. Crisis month अगर फोर्थ वेव आ जाती है तो एकदम प्रोवाइड नहीं करा पाएगा वैक्सीन, ठीक है। कौन वैक्सीन कौन वाला नहीं करा पाएगा, वैक्सीन का नाम क्या था, अ, ठीक है, कोवैक्सीन जो है अभी प्रोवाइड नहीं करा पाएगा एकदम जल्दी से अगर फोर्थ वेव आ जाए, इसीलिए, ठीक है। आगे देखिए परसिस्टेंट रिमाइंडर है, ये हमें ध्यान रखना चाहिए, याद दिलाना चाहिए टू अदर biotechnology कंपनी जो हैं उनको कि having be having vaccine is very different, जो अलग डिफरेंट तरीके के वैक्सीन बना रही हैं, from being ready with the seamless supply chain, वो प्रोवाइड करा पाएँ, जो डिफरेंट भी हैं और प्रोवाइड तुरंत करा पाएँ, मतलब भी सब सीमलेस का मतलब लगातार कंटिन्यूस बिना किसी रुकावट के। क्लियर हो गया। आगे देखिए, यहाँ से देखिए, Indian government has still not made public, Indian government ने अभी भी क्या पब्लिक नहीं किया एक time table for, for timeline for the when the vaccine from the biotechnology E, ठीक है, vaccine from biotechnology E Gennova Zydus Cadila will be, ठीक है, प्रैक्टिकली व्यवहारिक रूप से available for the mass use, कि ये जो दवाएँ हैं कौन, जेनोवा, जाइडस कैडिला, ये पब्लिकली क्या क्लियर नहीं किया है कि ये प्रैक्टिकली अवेलेबल होंगी पब्लिक के लिए, मास यूज यानी कि पूरी पब्लिक के लिए ये यूज कर पाएंगे, ठीक है, ये सरकार ने भी क्लियर नहीं किया। दो the world is occupied with, दुनिया घिरी हुई है, ऑक्यूपाइड मतलब बिजी है किन चीज़ों में, आर डिफरेंट क्राइसिस, दूसरी परेशानी में या दूसरे, अ, झंझट में क्या है अभी ऑक्यूपाइड है दुनिया। India must not let its guard down, India को बिल्कुल भी ध्यान देना, मस्ट नॉट लिखा हुआ है, बिल्कुल भी लेट नहीं, अ, छोड़ना चाहिए, क्या गार्ड डाउन या स्लो नहीं होना चाहिए किस चीज़ पर, ठीक है, वैक्सीनेशन पर ही। क्लियर है। आगे देखिए, यहाँ से बात करूँ मैं, शुड इंसिस्ट ऑन, उसको इंसिस्ट करना चाहिए। इंसिस्ट का मतलब किसी को बार बार बताना चाहिए, कोशिश करना चाहिए, प्रयत्न करना चाहिए। कंपनीज बीइंग रेडी, कंपनी क्या रेडी होना चाहिए with a measurable time table, जो टाइम टेबल तय किया जाएगा या कन, ठीक है, कंफर्म किया जाएगा उस दौरान, ठीक है, अलॉटेड टाइम होगा उस दौरान सारी दवाएँ रेडी रहना चाहिए अगर फोर्थ वेव आता है तो। क्लियर है, सारा का सारा editorial मिल गया, ठीक है, बुक ऐप भी मिल गई आपको। आ, अब मैं क्या करूँगा, आपको बुक ऐप अलग से दिया करूँगा ताकि आप वो पढ़ पाएँ। बहुत ही ईजी हो जाता है अगर आप पढ़ेंगे, ठीक है, बुक ऐप याद करेंगे तो मुझे लगता नहीं है कि इतनी टफ लेवल की बुक ऐप जो यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ और अगर इसे कवर अप कर पाएँ आप तो कोई भी exam से ही सारे सारे exam में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। अब मैं ग्रामेटिकली भी थोड़ा सा अप्रोच बढ़ाऊंगा आप लोगों को ताकि मैं समझा पाऊँ। अभी स्पीड अप आप लोगों की बढ़ा रहा हूँ, मैं श्योर करता हूँ आप लोगों को अगर आप द-, दस से फिफ्टीन डेज, डेज आप देते हो तो आपकी बहुत सारी vocabulary इंप्रूव हो जाएगी और समझ आने लगेगा editorial, ठीक है। लास्ट में बस मैं तो यही कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, दूसरा शेयर करें और लाइक मार दें, तो थोड़ा अच्छा हमें भी लगेगा। क्लियर है? तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।